अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइव के साथ बिलकुल फ्री जैसा तू ठीक समझे है थैंक यू साथ तू है अब मेरा मकसद बोगा करने के लिए मुझे बस तेरे अश्रिवात की जरूरत है यह सब तो अकेले कहाँ है दिंदार सरहे मेरे साथ तू है अब कुछ बुरा नहीं होंगा यह गलत पैमे तो मुझे थी पर अब ना तेरे जान पर आई है और इसे लिए मैं तुझे वहां नहीं जाने दूनगी और तू ही तो कहते थी ना कि तेरे और विराट के पीच में ऐसा कुछ नहीं तो पिर क्यों जा रही है किसके लिए जारी था दिल्दाजी आप ही बताई है क्या तुझे सच में लगता है कि विराट तेरी बातों पर यकिन कर लेगा वो मानेगा कि यह सब भपिताचे नहीं किया है उनकी गलती है देख तुझे जूटा ठेराएगा अब एक बार सोच के देखना अगर कोई कोई अगर मुझ से तेरे बारे में आकर कुछ गलत कहेगा तो मैं यकिन कर लोंगी क्या नहीं करोई नही बनाए बस अकर वो विश्वास अंध विश्वास में बढ़ा चाहे तो तो गलत हो जाता और उसकी कीमत हर उस इंसान को चुकानी पड़ती है जो आपकी जिन्दगी से जुड़ा होता विराज सार वो मेरे केस में यह हुआ वो अपनी मॉम पे जो अंध विश्वास करते हैं उसकी कीमत मुझे चुकाने पड़ी और आगे भी तू ही चुकाएंगे नहीं आए आए इस बार रिसाब चुकता होगा मेरा यकिन कर विराज सार सच देखेंगे मैं जानती हूँ इस से उनका दिल टूटेगा लेकिन अब मुझे वाकई लगने लगा है शायद कभी-कभी ना दिल का टूटना प्राम्मी जीने से बहतर हुआ है आई आई प्लीज ना मत कर वर्न में वही गल्ती कर दूंगी जो तो नहीं किया कुन से गल्ती है बाबा की गल्ती हैं हमसे चुपानी की गल्ती चुप जाप अखे ले ले उसारा दर्द सहने की गल्ती ताकि हमने तक्रीफ ना हो इखने से हुआ क्या नहीं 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 बुल्टा चीजें बज से बदतर हो एक बार सोच कर देख जाने हैं गाने में नेदी विराट सर के साथ यह कर जहीं जब मुझे भवीता मैम का सारा सच पता चल गया था तो मुझे फोरह म जाकर उने बताना चाहिये था मुझे तो सबूत जुटाने में लग जाना चाहिये था कि उन्होंने क्या किया है और खुद को बेगुना सावित करना चाहिए तर नहीं किया हो और तेक नतीजा क्या हो बवीता मैं प्रियांका को वापस विराट सर की जिंतगी में लिए वो नहीं समझ पारी है, वो नहीं समझ पारी है कि वो प्रियांका वो लड़की बहुत शातिर है तुनी देखा न उसे अपनी गल्ती का एहसास भी नहीं वो वो सब का नुकसान करेगी और सबसे ज़्यादा विराट सर का जो मैं नहीं चाहते क्योंकि तुनी कहा था ना क्योंकि तुनी कहा था ना क्योंकि कोई भी मुसीबतों विराट सर हमारा साथ देते हैं तुनी कहा था ना कि दोदो बार उनोंने मेरी जान बचा है आज तीसरी बार मेरी जान बचा कि उन्हों ने कर्स तो और बढ़ा दिया नहीं हमारा भी तो कुछ फार्स परता है नहीं कि पुतर, मुझे पता में कि आगे क्या होगा बावाने जी तुझे पर्मिशन देगी हमारी आने की में लेकिन ये एक बात मुझे अच्छी तर से बता कि मेरे बेटे ने जरूर कोई पुनने किया होगी कि उसे तेरा साथ मिला बढ़ा है हाई तु बढ़ता तेरा फैसला के है यकि तु हाँ नहीं कहेंगे ना तुम्हे वापस नहीं जा भांगे अमो बात मेरे हा या ना कि नहीं है अगर तु विराट के सामने बविता जी का सच लाना में कामयाब भी हो गल ना तो अभी वो तुझसे नफरत करना नहीं छोड़ेगा और फिर ये सब करके तुझे क्या मिलने वाला है इंसाह उजे सुकून में लेगाई मैं अपनी बेगुनाही साबित करके उन सारी इद्जामों से बढ़ी हो जाओंगी आए विराट सर चाह के भीना मुझे भरोसा नहीं कर पाते क्योंकि उन्हीं लगता है मैंने उनकी मौम को मारने की कोशिश की जबता चाहिक बहुत जरूरी है की विराट सर को सुच पषची का अहसास हो उन्हें अहसास हो कि प्रिंक को वापस विराट सर की जिंदीगी में लाकर वो कुछ अच्छा नहीं कर दिरू पूलता विराट सर को बरबादी की ओर ड़केर लिए और सबसे ज़्यादा जरूर ही है तेरे परवरिश पे जो सवाल खड़े किये गए नो उसे जवाब देना और ये सब तब ही हो पहेगा जब मैं जूट का पल्दा फाश करेंगी जब मैं सब के सामने ये साबित करूगी कि मैंने बविता मैम को उस प्रक के आगे धका नहीं मारा था मुझे अहू जहाँ उस वापस जाना होगा प्लीज जाने दे मजे वाहे गुरू प्राट वही लड़का है जिस तरह के लड़के की हवानी को हमेशा से तलाश थी अमों के लिए आज भले ही हालात के चलते वो इस बात से मूप एर रहे लेकिन वो भी चानती है कि यही सच है अब और देर मत कीजिए भुवान कोई तो चमतकार कर दो विराट और अभू को एक दूसरी के लिए अपने दिल में चुप प्यार है उन्हें उस प्यार का एसास करा दीजिए मिला तो उन दोनों को अपने हैंघयर को लेकर तो पैसे सब्सक्राइच के लिए बने हैं अब चाहर को लेके तो कोई अमीद ही नहीं बची यार हमीन उसकर घर में वाप्पस आने की वाप पस आने की गोई अमीद नहीं है ना एक ड्याड़ी तो सहा रहा थे, अब उन्होंने भी साथ छोड़ दिया, कर्मीनेंट्री यार विराट ऐसे दिंदार अंकर ने भी गलत नहीं कहा है पता था, पता था कि तू उनी का साथ देगा ताट की तरह तुझे भी लगता है कि कि मैं बैंकर का ख्याल नहीं रख सकता मैं उसकी लाइफ की सबसे बड़ी प्रॉब्लाफ नहीं यार, तू गलत सोच रहे